हेलो बच्चों, my name is Mohit Tyagi and I am graduate from IIT Delhi. I am teaching for IIT JEE mathematics for past 20 years. जब बच्चा टेंथ से इलेवेंथ में जाता है तो उसे एक बहुत क्रूशियल डिसीजन लेना होता है अपने करियर के बारे में कि कौन सा स्ट्रीम चूज़ करे, कॉमर्स में जाए, आर्ट्स साइड में जाए या फिर साइंस की तरफ जाए। अगर मान लिया उसने स्ट्रीम डिसाइड कर लिया कि फॉर एग्जांपल साइंस में जाना है, तो फिर उसके बाद वापस उसके बाद दो ऑप्शन होते हैं कि मेडिकल लाइन में जाए या फिर इंजीनियरिंग लाइन में जाए। काफ़ी सारे बच्चे इस बारे में बहुत क्लियर होते हैं कि उनको तो मान लिया आई I T J ही करनी है या फिर आगे जाके इंजीनियरिंग लाइन में ही जाना है, तो they will start their preparation for I I T JEE. कुछ बच्चे ऑफ कोर्स मेडिकल लाइन की तरफ उनका पूरा रुझान होगा and they are very clear कि they will go into it, तो वो अपना मेडिकल लाइन वाली तरफ हो सकता है स्टार्ट कर भी दिया हो या फिर इलेवेंथ से दे विल स्टार्ट. बट कुछ बच्चे ऐसे फेंस सिटर होते हैं जिनको ये क्लियर नहीं होता कि उन्हें इधर जाना है या इधर जाना है। तो ये जो डिसीजन है, this is going to be a very crucial decision for your entire professional career जो आगे चल के तीस चालीस साल का होगा। तो इस डिसीजन को हमें बहुत सोच समझ के और ठंडे दिमाग से लेना चाहिए, बिकॉज टेंथ तक हमारे दिमाग में हो सकते हैं बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हो या फिर लोगों ने हमें तरह तरह की गलत बातें बता रखी हो, कुछ सही बातें भी हो सकती है बता रखी हो, और उसमें इफ यू आर कंफ्यूज्ड तो आपको बहुत सावधानी पूर्वक ये डिसीजन लेना है कि हमारा रियल इंक्लिनेशन किस में है। ठीक है, टेंथ तक हमें फॉल्सली ऐसा लग सकता है, किसी बच्चे को फॉल्सली ऐसा लगता है कि उसका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा है, ये ठीक है, मे बी वो अपने मार्क्स के साथ कंपेयर कर रहा होगा, बट इलेवेंथ में आके आई विल से कि जो मैथमेटिक्स है वो टोटली चेंज हो जाएगा। मतलब मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं तो रियलिटी बताने की कोशिश कर रहा हूँ। उल्टा भी हो सकता है कि किसी बच्चे को लगता हो कि मैथ्स से उसको बहुत डर लगता है, उसके मार्क्स थोड़े से कम आते हैं, बट ऐसे बच्चे भी हमने देखे हैं जिनके मैथ्स में भले ही 90 मार्क्स ना आते हों टेंथ तक, but they will do very well in eleventh because उनका अंडरस्टैंडिंग वाला पार्ट बहुत स्ट्रांग होता है, तो उन्हें चीज़ें समझ में आती हैं। ये ठीक है, ऐसे बच्चे हो सकता है कि वो रट ना पाते हों, तो इसलिए हो सकता है उनके उनके जो इंक्लिनेशन है वो बायोलॉजी की तरफ ना हो। तो इसी चीज़ का फ्लेवर देने के लिए कि आगे जाके अगर आप मैथ चूज़ करते हो तो किस तरह की पढ़ाई होगी, किस तरह से कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में पढ़ाई की जाती है, प्रिपरेशन किया जाता है, या फिर अगर आप नीट वाली साइड पे जाएंगे, मेडिकल वाली साइड पे जाएंगे तो वहाँ पे किस तरह की पढ़ाई होगी, उसी का फ्लेवर देने के लिए team competition has brought you a course called Jeet Setu. ये जो हमारा कोर्स है JEE, that is engineering के लिए जो जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, और मेडिकल के लिए जो एग्जामिनेशन होता है वो है नीट, एन ई ई टी, उसी को मिला के हमने जीत सेतु, सेतु मीन्स ब्रिज, ये कोर्स बनाया है जो बच्चे को ये हेल्प करेगा अपना ट्रू पोटेंशियल या इंक्लिनेशन पहचानने के लिए कि उसको इंजीनियरिंग साइड जाना है या फिर मेडिकल साइड जाना है। This is a bridge course for I I T JEE and NEET, मतलब ये उन बच्चों के लिए जो टेंथ से इलेवेंथ में जाएंगे and they want to decide, they want to take a call कि उनको इंजीनियरिंग में जाना है या फिर मेडिकल uh, लाइन में जाना है।
इसके अंदर हम वीक में तीन दिन क्लासेस देंगे। Of course physics, chemistry, mathematics and biology का एक एक घंटे का लेक्चर आएगा। तो एक दिन में चार घंटे के लेक्चर आएंगे, टोटल वीक में तीन दिन क्लासेस होगी। जो कोर्स की फीस है that is eleven hundred और इस मतलब इलेवन हंड्रेड हमने बेसिकली इसलिए रखा है ताकि नॉन सीरियस बच्चा ना आए। We want कि केवल सीरियस ग्रुप ऑफ बच्चा ही आ, हमारे साथ जुड़े उस कोर्स में। जो इस कोर्स का ड्यूरेशन है that is approximately sixty days, तो, तो लगभग ट्वेंटी फाइव क्लासेस आएगा पर subject. The idea is to give you flavour of what is coming if you are preparing for say JEE और नीट। जो कोर्स का स्टार्टिंग डेट है that is fifth of December twenty twenty two और ये कोर्स आप सीधा खरीद भी सकते हैं हमारी ऐप से जाके। ऐप का नाम है एडू कॉम्पिटिशन, ठीक है। कॉम्पिटिशन में टी आई ओ एन नहीं है, एस एच यू एन है लास्ट में। तो ये हमारी एंड्रॉयड ऐप है, वहाँ जाके भी खरीद सकते हैं और वेबसाइट से भी जाके ले सकते हैं। online dot competition dot com पे भी ये कोर्स आपको मिल जाएगा। फिर भी किसी भी तरह की इंक्वायरी है, कोई डाउट है तो you can call our support number that is seven four one zero nine zero zero nine zero one, या फिर लास्ट में नाइन ज़ीरो वन की जगह नाइन ज़ीरो सिक्स भी लगा सकते हैं, नाइन ज़ीरो एट भी लगा सकते हैं। तो इन तीन नंबर्स में से किसी पे भी आप कॉल कर सकते हैं अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी इंक्वायरी करनी है, कुछ कंफ्यूजन है तो। अब थोड़ा सा हम इसको डिटेल में समझ लेते हैं कि इस कोर्स में क्या क्या है। तो सबसे पहली बार ये किन बच्चों के लिए है जो टेन टू इलेवेंथ में मूव करेंगे, मतलब इलेवेंथ उनका ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में स्टार्ट होगा। तो जो आई I T JEE या नीट का जो एग्जामिनेशन देंगे पहली बार वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में देंगे। अब वो जेई भी हो सकता है और नीट भी हो सकता है, जिधर भी उन्होंने डिसाइड किया है। अच्छा, ये जो कोर्स है, जैसा हमने बोला कि वीक में तीन दिन क्लासेस आएगा, ये ठीक है, और क्लास की frequency three classes per week per subject. तो math, physics, chemistry and biology का एक एक घंटे का लेक्चर आएगा, तो चार घंटे का लेक्चर आएगा एक दिन। फिर ऐसे ही वीक में तीन दिन चार चार घंटे के लेक्चर्स आएंगे, ठीक है। और ये जो कोर्स है वो लगभग दो महीने तक चलेगा, तो ऑन एंड एवरेज हम पच्चीस क्लासेस देंगे पर सब्जेक्ट। बट पच्चीस क्लासेस का मतलब क्या है कि अभी जैसे फिफ्थ दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है तो जनवरी के फर्स्ट वीक में, सॉरी फरवरी के फर्स्ट वीक में it will be over हमारी तरफ से। बट कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं उनका एग्जामिनेशन आ गए तो उन्होंने दो तीन क्लास नहीं देख पाए, तो ऐसे बच्चों को कैटर करने के लिए जो इस बैच का एक्सेस है वो हम थर्टी फर्स्ट मई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक देंगे। वैसे तो जो बच्चा कंपटीशन की तैयारी करेगा वो मोस्ट प्रोबेबली एक अप्रैल के फर्स्ट वीक से ही वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देगा कहीं पे भी, बट हमारी तरफ से इसका जो एक्सेस रहेगा वो थर्टी फर्स्ट मई तक रहेगा, ताकि बच्चा अगर वो क्लासेस बाद में दोबारा यूज़ करना चाहे अपनी प्रैक्टिस के लिए तो वो यूज़ कर सकता है। फीस इसका इलेवन हंड्रेड रुपीज़ है, जैसा मैंने बता दिया।
अच्छा, इसके अंदर we will be giving you recorded scheduled lectures. मतलब अगर ट्यूसडे को लेक्चर है तो ट्यूसडे को फोर ओ क्लॉक पे अगर पहली क्लास है तो उसी टाइम पे वो लेक्चर अनलॉक होगा। But once it is unlocked it will be available till जब तक आपका कोर्स का एक्सेस है तब तक वो अनलॉक रहेगा। मतलब अगर मैं ट्यूसडे में खड़ा हुआ हूँ और अगला क्लास माने थर्सडे को है तो थर्सडे वाला class I can not see on Tuesday, but once that class is unlocked उसके बाद that class will be available till last. ठीक है। और डाउट क्लियरिंग के लिए हमारे पास ऑफ कोर्स टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे आके आप टेलीग्राम ग्रुप पे भी डाउट पूछ सकते हो। ऐप के ऊपर बेसिकली टेलीग्राम जैसी फैसिलिटी है जहाँ पे आप टेक्स्ट के फॉर्म में uh, या फिर पिक्चर खींच के आप डाउट का पूछ सकते हो, वॉइस मैसेज के थ्रू आप डाउट पूछ सकते हो, या फिर हमारा डेली एक जूम क्लास भी होता है, लाइव डाउट काउंटर भी लगता है डेली, वहाँ आके भी बच्चा अपने डाउट पूछ सकता है किसी भी तरह का। अच्छा, मटेरियल जो है उसमें जो डी पी पीज़ होगा वो आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, मतलब ऐप के अंदर आपके पास अवेलेबल रहेगा, उसी मटेरियल से आपको प्रैक्टिस करना है। वैसे जब हमारे पास जो बच्चा इलेवेंथ से प्रिपरेशन करता है या ट्वेल्थ से प्रिपरेशन करता है तो उसको हम फिजिकल कॉपी भी भेजते हैं, बट अभी बेसिकली फिजिकल कॉपी क्योंकि मटेरियल बहुत थोड़ा सा ही होगा तो अगर बच्चा चाहे तो उसका प्रिंट आउट लेके खुद यूज़ कर सकता है। अभी हम भेजेंगे तो उसमें पंद्रह बीस दिन तो उसको पहुंचने में लग जाएगा, तब तक तो कोर्स ही आधा निकल जाएगा, इसलिए अभी it is not possible. But अगर कोई बच्चा हमारे साथ प्रिपरेशन स्टार्ट करता है अपनी जेई के या नीट की, तो उसको हम फिजिकल मटेरियल भी आगे चल के भेजते हैं। अच्छा, इनके अलावा ये कोर्स हमें कहाँ पे हेल्प करेगा, तो some points to ponder is it will help you in deciding whether one should go for JEE और नीट। पहला चीज़ ये हो गया। दूसरा चीज़, uh, कुछ बच्चे ऐसा हो सकते हैं, ऐसा हैं वैसे कुछ बच्चे जो हमारे चैनल से, जहाँ पे हमने यूट्यूब चैनल के ऊपर आई I T JEE का पूरा सिलेबस डाल रखा है गरीब बच्चों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो कुछ बच्चे क्या करते हैं जो टेंथ में हैं उन्होंने अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है। तो अगर ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने जेई की, या हो सकता है कुछ बच्चों ने अपना मन बना लिया और नीट की तैयारी अगर स्टार्ट कर दिया है तो they should keep doing it. ये ठीक है, ये कोर्स भी ले सकते हैं ऑफकोर्स, और अगर वो ऑलरेडी तैयारी करें तो वो अपनी तैयारी करते रहें। This will also help you in deciding whether self preparation will be fruitful और one should join an institute. ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि eleventh onwards you will find कि काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आएगा। टेंथ तक तो काफ़ी हम चीज़ों को रट के भी रिप्रोड्यूस करके भी बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, बट इलेवेंथ में जब हम कॉम्पिटिशन की तैयारी करेंगे तो चाहे वो नीट हो चाहे जेई हो, हमें चीज़ों को समझना पड़ता है और उसके बाद हमें क्वेश्चंस करने पड़ते हैं। और जेई में तो काफ़ी क्वेश्चन ऐसे आते हैं, आई वुड से ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे। तो टेंथ तक काफ़ी बच्चों को ऐसा लगता है कि मैं तो खुद ही कर लूँगा, ये ठीक है, because they are not conversant with the kind of competition they will be facing. तो ये उसी में तुम्हें एक थोड़ा सा ग्लिम्स देगा कि uh, अगर एक बच्चा किसी इंस्टीट्यूट की हेल्प लेता है तो डेफिनेटली उसकी रैंक में सुधार होगा। मतलब जो चीज़ हो सकता है कि हम खुद पढ़ के दस घंटे में समझें, टीचर हो सकता है हमें एक घंटे में समझा दे, तो हमारा जो नाइन आवर्स बचेगा उसमें हम खूब प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दो सेम आईक्यू के बच्चे अगर एक अपने घर पे तैयारी कर रहा है और अपने आप की तैयारी कर रहा है और दूसरा किसी इंस्टीट्यूट की हेल्प से कर रहा है, तो इन ऑल द प्रोबेबिलिटी जो इंस्टीट्यूट की हेल्प से बच्चा तैयारी कर रहा है उसकी रैंक बेटर आएगी, क्योंकि उसके पास ज़्यादा एक्सपोजर होगा क्वेश्चंस को करने का। तो उसी चीज़ का भी एक टेस्ट हम ले सकते हैं इस कोर्स में। फिर उसके बाद कुछ बच्चे स्पेशली पेरेंट्स बच्चों को ऐसे बोलते हैं कि अभी तो तू इलेवेंथ ट्वेल्थ कर और ट्वेल्थ करने के बाद तू जाके ड्रॉप लेना, तब तैयारी करना। तो that is not a good strategy as far as JEE is concern, क्योंकि आई I T JEE ने रेस्ट्रिक्शंस लगा रखा है कि आप केवल दो ही बार जेई दे सकते हो, एक ट्वेल्थ के साथ और एक ट्वेल्थ पास करने के बाद। तो जो बच्चा इलेवेंथ ट्वेल्थ में केवल बोर्ड पे फोकस कर रहा है और जेई की तैयारी नहीं कर रहा है, फिर वो जब ट्वेल्थ पास करके देगा तो उसको कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा स्टिफ फील होगा, क्योंकि उस टाइम पे वो भी बच्चे उसके साथ कॉम्पीट करेंगे जिन्होंने दो साल ऑलरेडी तैयारी कर रखी है। तो I am not saying कि that is impossible, I would say, but अगर किसी ने ऐसा सोचा है तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि थर्टीन्थ में जिसको हम ट्वेल्थ पास बोलते हैं उस टाइम पे एक साल के अंदर, एक साल भी पूरा मिलता नहीं बेसिकली प्रिपरेशन का ना, उतने टाइम के अंदर इतने इंटेंस कंपटीशन में परफॉर्म करना इज़ वेरी डिफिकल्ट. या फिर हम इसको ऐसे बोलते हैं, अगर कोई बच्चा वहाँ से मान लिया चार हज़ार रैंक ले भी आया और वो अगर इलेवेंथ से तैयारी करता तो हो सकता है कि उसका रैंक पाँच सौ के अंदर आ जाता। आई I T JEE में it matters a lot कि आप कौन से आई I T से कर रहे हो, उसका ब्रांड वैल्यू क्या है और कौन सी ब्रांच से कर रहे हो, तो rank also matters a lot. तो I would say कि अगर किसी के दिमाग में ये कि हम ट्वेल्थ के बाद करेंगे तो वो सीरियसली इसको एक बार ज़रूर सोचे और हमें प्रिपरेशन इलेवेंथ से ही शुरू करनी चाहिए, क्योंकि कंपटीशन इज़ वेरी इंटेंस. अच्छा, उसके बाद कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं कि जो ऑनलाइन या ऑफलाइन में कंफ्यूज हो के ऑनलाइन तो घर से पढ़ें तो उसके भी कुछ फ़ायदे हैं, बट वहाँ पे हमें डिसिप्लिन रहना पड़ता है। ऑफलाइन में एक तो ये हो सकता है कि हमारे शहर में अगर हम किसी छोटे शहर से हैं तो अप्रोप्रिएट कोचिंग ना हो, बाहर जाने से हो सकता है कि पेरेंट्स मना कर रहे हों कि अभी नहीं जा सकते, तो इसमें भी किसी डायलमा में हो सकता है। तो this course will also give you a flavour कि ऑनलाइन में पढ़ाई कैसे होती है, किस तरीके से डिस्कशन होते हैं, इस तरह की चीज़ें। तो that may help you in deciding कि whether we should go for online और ऑफलाइन। तीसरा नेक्स्ट पॉइंट वही होगा, कोई बच्चा हो सकता है ये सोच रहा हो कि उसके टाउन में अच्छे टीचर्स नहीं हैं, तो हो सकता है कि वो कोटा जाने का सोच रहा हो या दिल्ली जाने का सोच रहा हो या मुंबई जाने का सोच रहा हो, जो भी उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन के पास एक बड़ा सेंटर होगा वहाँ जाने की सोच रहा हो। तो उसमें फिर बहुत सारे लोग कंफर्टेबल नहीं रहते हैं कि बाहर जाके खाना खाना और इस तरह की चीज़ें हैं, पता नहीं किस तरह का खाना मिलेगा, सेल्फ मैनेज करना, पेरेंट्स भी थोड़े एप्रीहेंसिव रहते हैं। तो अगर ऐसे में बच्चे को अगर मान लिया ऑनलाइन में उसको लगता है कि ये सब कुछ अच्छा है, मस्त नॉलेज मिल रही है अपने घर में ही बैठ के, तो हो सकता है कि ही it it will help him in deciding whether he should stay back in his home town और ही शुड गो फॉर बड़ा सेंटर। ठीक है, ये मैंने ऑलरेडी बोल दिया कि the main purpose of this course is to give you the competitive flavour के आगे चल के कॉम्पिटिशन कितना आता है और कितना हमें दिमाग पे जोर पड़ेगा प्रिपरेशन करने के लिए, उस तरह की चीज़ का ग्लिम्स देने की कोशिश करेंगे। Eighth point is marks in tenth in bio and maths. कुछ बच्चे फॉल्सली उनको ये लगता है कि उनका मैथ बहुत अच्छा है, ठीक है, बट और उसका बेसिस ये भी हो सकता है कि हो सकता है उनके मैथ में हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स आए हों, बायोलॉजी में हो सकता है एट्टी एट मार्क्स आए हों, बट जैसा मैंने बोला कि टेंथ तक और टेंथ से इलेवेंथ में जाओगे तो you will find there is a huge jump in understanding या डिफिकल्टी लेवल जिसको बोलते हैं ना। और बहुत सारे बच्चे इलेवेंथ के शुरू में आके पहले महीने में उनको लगता है कि यार गलत डिसीजन हो गया ये, यहाँ तो मैथ बिल्कुल अलग तरह की है। I am not saying कि सब बच्चों के साथ ऐसा होगा, बट काफ़ी बच्चों के साथ ऐसा होता है। और वाइस वर्सा भी हो सकता है कि किसी बच्चे ने सोचा हो कि मैं तो बायोलॉजी बहुत इंटरेस्टिंग, मैं तो उसी में जाऊँगा, थोड़े दिनों बाद उसको अपना वो डिसीजन सही ना लगने लगे, तो उस उस टाइम पे क्या होगा, it will be very difficult कि डिसाइड करना कि दोबारा स्ट्रीम चेंज करना। तो उसी चीज़ का एक ये प्रीव्यू टाइप हम अभी ले सकते हैं, इस दो महीने को इन्वेस्ट करके आई कैन बी श्योर, दो महीने पढ़ने के बाद हो सकता है कि मैं बिल्कुल श्योर हो जाऊं कि मेरे को किस डायरेक्शन में जाना है। जो टेंथ में मार्क्स आ रहे हैं या जो नाइन्थ में मार्क्स आ रहे हैं बायो और मैथ के, they are not true indicator कि हमें किस में इंटरेस्ट है। जब तुम यहाँ पे पढ़ोगे और देखोगे कि कॉम्पिटिशन में पढ़ाई कैसे किया जाता है, मतलब कॉम्पिटिशन हमारे इंस्टीट्यूट के नाम में है, वहाँ पढ़ाई कैसे किया जाता है, प्लस जो कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट में है वहाँ पढ़ाई कैसे किया जाता है, कितना ग्रिलिंग पढ़ाई होता है, तो उसके बाद maybe you will make up your mind कि तुम्हें किधर जाना है। तो I hope you will be joining this course and will be taking advantage of it, so that जो आगे का आने वाला तुम्हारा थर्टी फोर्टी ईयर्स का प्रोफेशनल कैरियर है वो फ्रूटफुल रहे एंड सक्सेसफुल रहे। All the very best from team competition.